दोस्तों, इंडिया ए ने कल अपना दूसरा बारी में एक सौ पंद्रह रन बनाए थे और एक विकेट गंवाए थे। वहां से आज पारी का शुरुआत किया और आज फिर दो विकेट गंवाए और तीन सौ अस्सी पर बारी डिक्लेयर कर दिया। इंडिया ए की ओर से प्रथम सिंह ने एक बेहतरीन पारी खेला। उन्होंने एक सौ नवासी गेम खेले और एक सौ बाईस रन बनाए। कप्तान मयंक अग्रवाल, जिन्होंने अपना विकेट कल ही गंवा दिए थे, उन्होंने सत्तासी गेम पर छप्पन रन बनाए थे। इंडिया ए की ओर से Tilak Varma ने बेहतरीन पारी खेला। उन्होंने एक सौ तिरानवे गेंदे खेले और रन बनाए एक सौ ग्यारह। नंबर चार पर बल्लेबाजी के लिए आए Riyan parag. Riyan parag ने केवल बीस रन बनाए, यानी एक बार फिर Riyan parag फेल रहा। Riyan parag पहला मैच की पहला पारी में रन बनाए थे तीस, दूसरा पारी में बनाए थे इकतीस और इस मैच की पहला पारी में बनाया था सैंतीस और दूसरा पारी में बनाए बीस रन। यानी Riyan parag को हर मैच की हर इनिंग्स में शुरुआत तो जरूर मिल रही है, लेकिन उस शुरुआत को वो लंबा स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पा रहा है। Riyan parag को ये सीखना पड़ेगा, टेस्ट मैच में रन बनाना इतना आसान नहीं होता है। पच्चीस, तीस, चालीस जितना भी रन बन जाते हैं, इस रन को लंबा खींच के ले जाना पड़ेगा। Riyan parag के साथ ही जितने भी बल्लेबाज थे सबने बेहतरीन खेल खेला। किसी ने शतक लगाए, किसी ने अर्धशतक लगाए, लेकिन Riyan parag बिल्कुल फेल रहा। इंडिया ए की ओर से रावत ने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए अट्ठासी गेम पर चौंसठ रन बनाए। इंडिया ए की पारी की अंत तक Tilak Varma और रावत not out रहे और तीन सौ अस्सी पर इंडिया ए ने पारी घोषित कर दी। दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पहला इनिंग्स में इंडिया ए को एक सौ सात रन की लीड मिली थी और दूसरा इनिंग्स में कुल रन बनाए तीन सौ अस्सी। कुल मिलाकर चार सौ सत्तासी रन बनाए इंडिया ए ने और टारगेट मिला इंडिया डी को चार सौ अठासी का। इंडिया डी की ओर से सौरभ कुमार ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए दो विकेट चटकाए, जबकि श्रेयस अय्यर ने एक विकेट लिए। चार सौ अठासी का टारगेट सामने लेकर इंडिया डी की दोनों ही ओपनर बल्लेबाज दुबे और टाइट मैदान में जरूर उतरे, लेकिन टाइट अपना खाता भी नहीं खुल पाया। दोस्तों, आज का दिन का खेल की अंत तक दुबे पंद्रह और बुई चौवालीस रन बनाकर खेल रहे थे। कल ये दोनों बल्लेबाज मैदान में फिर से आएंगे। इंडिया डी की जो एक विकेट गिरा है वो विकेट लिए है खलील अहमद ने। दोस्तों, कुल मिलाकर इंडिया डी को ये मैच जीतने के लिए कल चार सौ छब्बीस रन बनाने हैं और उनकी हाथों में है इकहत्तर ओवर। अगर इंडिया ए को ये मैच जीतना है तो कल लेना पड़ेगा नौ विकेट। तो दोस्तों, इंडिया ए और इंडिया डी के बीच खेला जा रहा ये मैच काफी रोमांच की ओर बढ़ रहा है। तो दोस्तों, हमारी चैनल पर नजर रखिएगा, क्योंकि duleep Trophy की हर मैच की हर अपडेट हम आपकी तरफ ले आते हैं और आपको बताती है। तो यही तक था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।